नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Acharya jagendra Mishra में। मिथुन राशि वालों, परेशान क्यों, अब आपका समय आ गया है। 1 फरवरी से लेकर 28 फरवरी 2021 में पहली बार चार बड़ी खुशखबरी मिलने जा रही है। मिथुन राशि वाले जातकों, इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं साल 2021 में मिथुन राशि वाले जातकों के लिए फरवरी का महीना किस प्रकार से जाने वाला है, किस प्रकार से आपको चार बड़ी खुशखबरी मिलने वाली है। ग्रहों के अनुसार सटीक जानकारी इस वीडियो में आप जानेंगे। तो यह राशिफल मिथुन राशि के लिए बनाई गई है और यह आपके चंद्र राशि पर आधारित है, तो आप इसे इसी आधार पर देखें। मिथुन राशि वाले जातकों के जीवन के हर पहलुओं को हम बताने का प्रयास करेंगे। जैसे मिथुन राशि के जातकों, आपका कैरियर, आपका व्यावसायिक जीवन, आर्थिक जीवन, पारिवारिक जीवन, प्रेम संबंध, स्वास्थ्य, एजुकेशन, लव लाइफ और मिथुन राशि के लिए कुछ खास उपाय। तो फरवरी 2021 के महीने की अगर ग्रह स्थिति की बात की जाए तो आपके राशि के स्वामी बुध ग्रह, जिनका आपके राशि पर नियंत्रण है, अधिकार है, तो यह फरवरी के महीने में 4 फरवरी से सूर्यदेव के साथ मौजूद होकर बुद्धादित्य राजयोग का निर्माण करने जा रहे हैं और यह आपके राशि से अष्टम भाव पे मौजूद रहेंगे। अष्टम भाव में कई ग्रहों की मौजूदगी रहेगी, जिनमें से 5 ग्रह है, इनमें से पंचग्रही योग यानी कि बन रहा है। इसमें से गुरु शनि का नीच भंग राजयोग बना हुआ है, सूर्य बुध का बुद्धादित्य नामक राजयोग और यहाँ पर शुक्र भी विराजमान है। 5 ग्रह एक साथ अष्टम में मौजूद हैं। राहु वृषभ राशि में रहेंगे और केतु वृश्चिक राशि में, जो कि आपके छठे भाव पे गोचर करेंगे। तो मिथुन राशि के जातकों के लिए अगर हम इस फरवरी के महीने की बात की जाए तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कैरियर और व्यावसायिक जीवन के लिहाज से कैसा रहेगा। तो मिथुन राशि के जातकों, यह महीना बहुत ही शानदार आपके लिए रहने वाला है। सबसे पहले आपको मेहनत का पूर्ण परिणाम इस महीने आपको प्राप्त होता हुआ नजर आने वाला है। आपके राशि के स्वामी 4 फरवरी से बुध ग्रह यानी कि 4 फरवरी के उपरांत शुभ स्थितियों में आ जाएंगे, जिसका आपके जीवन के व्यक्तिगत विकास होता हुआ नजर आएगा। इस समय में प्रतिकूल परिस्थितियों के पूर्व के समय में परेशान कर रही थी तो उससे आपको निजात देखने को के लिए आपके जीवन में मिलने जा रही है। कोई नया प्रोजेक्ट आपके जीवन में हासिल हो सकता है, जिससे कि आपको सफलता हासिल होती हुई नजर आएगी। कागज, कपड़ा, खनिज, ऑटोमोबाइल, मनोविज्ञान के क्षेत्र में जो जातक जुड़े हुए हैं उन्हें बड़ी सफलता जीवन में देखने को मिलेगी फरवरी के महीने में। साथ में ऐसे जातक जो कंसल्टेशन के क्षेत्र में कार्य कर रहे हैं उनके जीवन में बड़ी सफलता देखने को मिलेगी।
इसमें यानी कि इस समय की अवधि में मिथुन राशि के जातकों के शिक्षा के क्षेत्र में जो जातक जुड़े हुए हैं वो काफ़ी प्रगति करते हुए जीवन में नजर आने वाले हैं। अगर आपके स्वास्थ्य की दिशा में बात की जाए तो बेहतर स्थितियों का निर्माण होना यानी होने जा रहा है। और यहाँ पर यदि स्वास्थ्य की दिशा में यदि पूर्व में आप तनावग्रस्त थे तो मिथुन राशि के जातकों आपको यह महीना फरवरी का महीना बहुत ही, ही अच्छी स्थितियों का निर्माण कराता हुआ नजर आएगा। स्वास्थ्य की दिशा में किसी भी प्रकार की परेशानियों का सामना आपको नहीं करना पड़ेगा। मिथुन राशि के जातकों हालांकि इस समय आपको सावधानी पूर्वक चलने की जरूरत है। मौसम परिवर्तन होगा तो यहाँ पर आपको तले भुने भोज्य पदार्थों से दूर रहना होगा। तले भुने हुए भोजन ना करें, बाहर की चीज़ें ना खाएं, तैली चीज़ों से दूरी बनाए रखें, नहीं तो स्किन संबंधी परेशानियां हो सकती है, पेट की खराबी हो सकती है, सर में दर्द या गैस एसिडिटी परेशान कर सकती है। और हालांकि आपके पिताजी के सेहत में सुधार देखने को मिलेगा। और मिथुन राशि के जातकों इस अवधि में किसी अनुभवी साथी की सलाह आपके काम आ सकती है, आपका दोस्त भी हो सकता है, आपका सहयोगी भी हो सकता है। तो घर परिवार का माहौल अगर बात की जाए घर परिवार के बारे में तो देखिए घर परिवार का जो स्थिति रहेगी काफ़ी अच्छी रहेगी मिथुन राशि के जातकों। इस फरवरी के महीने में बहुत ही शानदार रहने वाली है। अविवाहित के जो यानी कि सिंगल हैं उनके रिश्ते तय हो सकते हैं, उनके जीवन में एक नई खुशी की लहर दौड़ेगी। और जो लव लाइफ में जुड़े हुए हैं उनके अपने लव पार्टनर के साथ बहुत ही अच्छी स्थिति का निर्माण होगा। घूमने फिरने का यानी कि लुत्फ उठा सकते हैं और एक दूसरे को सहयोग देते नजर आएंगे और एक दूसरे को कुछ गिफ्ट या उपहार देते नजर आएंगे। दाम्पत्य जीवन आपका बहुत शानदार रहेगा मिथुन राशि के जातकों एक फरवरी से लेकर 28 फरवरी 2021 में। और आपकी जो परेशानी थी दाम्पत्य जीवन में, अगर कोई मनमुटाव चल रहा था, कोई दिक्कतें चल रही थी या आपके घर वालों की वजह से कोई परेशानी चल रही थी, तनाव या तलाक जैसी स्थिति बन गई थी, दूरियां यानी कि आप दो, दोनों में दूरियां थी, आप कहीं रहते थे वो कहीं और रहते थे, तो वो दूरियां खत्म होती नजर आएंगी फरवरी के महीने में। एक दूसरे के करीब रहेंगे, नज़दीक रहेंगे और अपनी परेशानियों को साझा करेंगे। और इस फरवरी के महीने में आप संतान की प्लानिंग करते नजर आएंगे। संतान का सुख प्राप्त होता हुआ मिथुन राशि के जातकों को नजर आएगा। साथ ही साथ सैलरी में आपके जीवन साथी की वृद्धि होगी, उनके काम करने का तरीका बहुत शानदार रहेगा और अगर वो नौकरी कर रहे हैं तो नौकरी में पद प्रमोशन को लेकर चिंताएं खत्म होती नजर आएंगी। इसलिए तो कहा है कि मिथुन राशि के जातकों परेशान क्यों, अब आपकी चिंताएं खत्म, चूंकि अब आपकी परेशानी खत्म होती नजर आएगी इस फरवरी के महीने में। और आपको पहली बार चार बड़ी खुशखबरी मिलने जा रही है इस फरवरी के महीने में। तो करियर की बात की जाए तो करियर में बड़ी उपलब्धि हासिल हो सकती है, करियर में अच्छे अवसर आपको मिलेंगे। और अगर दूसरी कंपनी जाना चाहते हैं एक कंपनी छोड़कर तो आपके लिए बहुत अच्छे अवसर आपको मिलते नजर आएंगे। और मिथुन राशि के जातकों अगर आप जहां काम करते हैं वहां पर अगर कोई आपके विरोधी आपको परेशान कर रहे हैं या आपको लगता है कि नौकरी छूटने की कगार में है या आपके जो स्टाफ के लोग हैं उनसे तालमेल अच्छा नहीं हो रहा या आपको लगता है कि अब यहाँ नौकरी नहीं करनी चाहिए, कहीं और करनी चाहिए, तो ये अवसर आपके लिए बहुत अच्छा है क्योंकि दूसरी कंपनी से आपको ऑफर आ सकते हैं और सैलरी में वृद्धि के योग भी बनते नजर आएंगे मिथुन राशि के जातकों फरवरी के महीने में।
मिथुन राशि के जातकों, बिजनेस व्यापार में तेजी देखने को मिलेगी। बिजनेस व्यापार में आप अच्छे खासे धन लाभ अर्जित करते नजर आएंगे, क्योंकि बिजनेस में बड़ी सफलताएं मिलती नजर आएंगी। कोई बड़ी डील फाइनल हो सकती है, रुका हुआ फंसा हुआ धन प्राप्त होता हुआ नजर आएगा। साथ ही साथ कोई इंपॉर्टेंट डील फाइनल होगी इस फरवरी के महीने में। और किसी साझेदारी के साथ अगर आप साझेदारी की तलाश में थे तो साझेदार मिलता हुआ नजर आएगा। और पहले से अगर जुड़े हुए हैं साझेदारी में बिजनेस व्यापार में तो अच्छा खासा धन लाभ होता हुआ मिथुन राशि के जातकों को नजर आएगा इस फरवरी के महीने में। तो कई सारी उपलब्धियां मिलती नजर आएंगी। और आपके स्टूडेंट के लिए बात की जाए तो कामयाबी से भरा रहने वाला है। अगर आप अपने लक्ष्य को प्राप्ति करना चाहते हैं तो पूरी तरह से अपना ध्यान अपने पढ़ाई पे फोकस बनाए रखें। अगर आप एग्जाम देने की तैयारी में जुटे हुए हैं या किसी इंटरव्यू की देने में जुटे हुए हैं तो सफलता तो मिलेगी, लेकिन आपको पहले प्रयास करना चाहिए। देखिए, मेहनत तो करनी पड़ेगी मिथुन राशि के जातकों को। तो फरवरी के महीने में कई शानदार ऑफर लेकर आया है, कई शानदार उपलब्धियां लेकर आया है मिथुन राशि के जातकों। लेकिन अपने टारगेट को, अपने लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए आपको दिन रात मेहनत करने की आवश्यकता होगी। कभी कभार आपका मन नहीं लगता, भटकता है, तो आप गायत्री मंत्र का जाप करें, जिससे आपको लाभ मिलेगा। आपके राशि के स्वामी यहाँ पर बुध ग्रह जब पंचग्रही योग बनाएंगे तो 4 फरवरी से और ज़्यादा अच्छा लाभ देखने को मिलेगा। और यहाँ पर 12 फरवरी के बाद सूर्यदेव जब मिथुन राशि के जातकों आपके भाग्य भाव पे जाएंगे तो भाग्य का लाभ मिलेगा। यहाँ पर धार्मिक यात्राएं हो सकती है, धर्म कर्म में रुचि बढ़ेगी, पिता का सहयोग मिलता हुआ नजर आएगा, पिताजी से सहयोग होगा। साथ ही पिताजी कोई धार्मिक यात्राएं कर सकते हैं, धर्म कर्म के कार्य में उनकी रुचि बढ़ेगी। तो इस समय आपके घर में कोई धार्मिक आयोजन भी हो सकते हैं, क्योंकि नवम भाव में सूर्य का जाना बहुत ही ज़्यादा लाभदायक सिद्ध साबित होगा। हालांकि पिताजी से मतभेद ना हो जाए या मतभेद उभर सकते हैं, तो आपसी मतभेदों को आपको नहीं बनाने देना है, बल्कि अपनी वाणी पर कंट्रोल बनाए रखें, अपने क्रोध पर कंट्रोल बनाए रखें। मिथुन राशि के जातकों, किसी भी तरह के आप मतभेद ना पैदा होने दें, क्योंकि घर परिवार में मतभेद आपको नुकसानदायक हो सकता है। पैतृक संपत्ति में लाभ होता हुआ दिखाई देगा। कोई कोर्ट कचहरी का मामला चल रहा था या कोई पैतृक संपत्ति का मामला चल रहा था तो ये सुलझता हुआ नजर आएगा। किसी प्रतिष्ठित व्यक्ति से मुलाकात हो सकती है और राजनीतिक क्षेत्रों में जुड़े हुए हैं तो मिथुन राशि के जातकों ये फरवरी का महीना आपके लिए बहुत ही शानदार रहने वाला है। कई उपलब्धियों को लेकर आने वाला है, कई उपलब्धियां मिलने वाली है। नौकरी व्यवसाय में अच्छे खासे लाभ मिलेंगे। लॉटरी सट्टा शेयर मार्केट से भी अच्छे खासे लाभ मिलने की उम्मीद बन रही है मिथुन राशि के जातकों के लिए। कुछ इंपॉर्टेंट काम भी पूरा करते नजर आएंगे। और मिथुन राशि के जातकों काफ़ी समय से जो अटके हुए काम थे या पेंडिंग में पड़े हुए थे वो काम पूरे करते नजर आएंगे। अगर आपका कुछ व्यवसाय, पुराने व्यवसाय ठप पड़े हुए थे, उन्हें फिर से शुरू करने के लिए फरवरी के महीने में सोच सकते हैं, विचार कर सकते हैं। तो ये काफ़ी ज़्यादा आपके लिए अच्छा रहेगा। आप प्रयास करिए तो आपको लाभ जरूर मिलेगा। मिथुन राशि के जातकों ओवरऑल कहा जाए तो फरवरी का महीना आपके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा। दाम्पत्य जीवन में मधुरता रहेगी, प्रेम संबंधों में निखार देखने को मिलेगा। वहीं नए लोगों से मिलना हो सकता है, नए लोगों से जान पहचान हो सकती है।
उपाय की बात करें तो मिथुन राशि के जातकों, इस फरवरी के महीने में कुछ खास उपाय हम आपको बताएंगे जो आपको बहुत ही ज़्यादा आपके लिए लाभदायक रहेगा। एक तो विष्णु सहस्त्र स्तोत्र का पाठ करना है। गणेश भगवान को आप दूर्वा जरूर चढ़ाएं बुधवार के दिन, खासकर अगर डेली चढ़ाएं तो बहुत ही अच्छा रहेगा। और पीले हल्दी का टीका आप अपने माथे पे धारण करें और गाय को एक रोटी जरूर खिलाएं। साथ ही साथ सूर्योदय से पहले उठे तो एक लोटा जल आप सूर्यदेव को जब देते हैं तो उसमें एक चुटकी हल्दी डाल के दें। इससे आपके जीवन में स्वास्थ्य में लाभ होगा और जीवन में सुख संपत्ति में बरकत भी होगी। और पिताजी से ज़्यादा आप संबंध मधुर बनाने के लिए रविवार के दिन खीर जरूर बनाएं और उन्हें खिलाएं, इससे आपको लाभ होगा। तो मिथुन राशि के जातकों, ये था एक फरवरी से लेकर 28 फरवरी 2021 में जो आपको पहली बार चार बड़ी खुशखबरी मिलने मिल रही है। तो दोस्तों, कमेंट सेक्शन में सच्चे दिल से जय शनिदेव अवश्य लिखो। जाते जाते वीडियो को लाइक जरूर करें, नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और इसे शेयर करिए। जय शनिदेव।